अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कि अगर आपको cat जो है वो Scratch कर लेती है, बाइट कर लेती है और वो cat जो है वो आपके घर में ही रहती है तो उससे आपको क्या प्रॉब्लम हो सकती है, और अगर आपको कोई बाहर की cat, स्ट्रीट cat जो है वो Scratch या बाइट कर लेती है तो किस तरह से आपने केयर करनी होती है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि इससे पहले मेरी वीडियोस हैं इस टॉपिक पे और लोग जो हैं वो पूरी वीडियो नहीं देखते और क्वेश्चन करने लगते हैं, इसलिए मैंने सोचा आप लोगों के साथ दोबारा डिस्कस किया जाए। अगर तो आपकी cat जो है वो आपको बाइट कर लेती है, Scratch कर लेती है और cat की vaccination हुई हुई है तो इससे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती। तो आपने क्या करना है, अगर cat ने बाइट कर लिया है और आपको ज़ख़म हो गया तो आपने जस्ट उसको अच्छे से साबुन से वॉश करना है। उसके बाद जो है आपने कोई भी एंटीसेप्टिक क्रीम जो होती है वो वहाँ पे लगा देनी है। और अगर आप, आप घर से बाहर हैं या कोई स्ट्रीट cat आपके घर में आ गई है और उसने आपको Scratch कर लिया है, बाइट कर लिया है, तो आपने क्या करना है, आपने सबसे पहले तो जो है उस ज़ख़म को अच्छे से धोना है किसी भी साबुन से। उसको आपने दो से तीन मिनट तक अच्छे से वॉश करना है पानी से, और उसके बाद जो है आपने उसके ऊपर एंटीसेप्टिक क्रीम लगानी है। बहुत सी एंटीसेप्टिक क्रीम होती हैं जो कि आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बेटनोवेट जो है वो मोस्टली घरों में पड़ी होती है, वो भी आप लगा सकते हैं। और इसके साथ ही अगर आपके पास कोई क्रीम नहीं पड़ी हुई तो आप पायोडीन लगा सकते हैं, पायोडीन नहीं पड़ी हुई तो आप हल्दी लगा सकते हैं। और नेक्स्ट आपने क्या करना है, आपने जो है टेटनस और रेबीज़ की vaccination लगवानी है। ये क्यों ज़रूरी होती हैं? क्योंकि जो स्ट्रीट cat होती हैं वो बाहर रहती हैं, वो चूहों का, चमगादड़ का शिकार करती हैं, तो रेबीज़ जो होती है वो चूहों में बहुत ज़्यादा होती है, तो इससे जो है हमें प्रॉब्लम हो सकता है। लेकिन कहा जाता है कि रेबीज़ जो होता है ये cat में बहुत कम होता है। आप ये कह लें कि हंड्रेड में से जो है थ्री थ्री से फोर परसेंट चांसेस होते हैं cat में रेबीज़ के। तो आप लोगों ने परेशान बिल्कुल नहीं होना। अगर आपको कोई भी cat जो है वो बाइट कर लेती है, ये Scratch कर लेती है, आपने जो है जस्ट केयर करनी है जो चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई हैं। और समटाइम ये होता है कि ज़ख़म जो होता है वो ठीक नहीं होता जल्दी, तो उसके लिए आपको एंटीबायोटिक का भी कोर्स करना पड़ सकता है। और इसके साथ ही जो है अगर आप रेबीज़ की vaccination लगवा लेते हैं और आपके पास cat है तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा है। आप लोगों को दो साल तक दोबारा vaccination नहीं लगवानी पड़ती अगर आप एक दफ़ा वैक्सीन लगवा लेते हैं। और अगर आपकी cat जो है वो घर से बाहर जाती है और उसको किसी डॉग ने बाइट कर लिया है तो भी आपको अपनी cat को रेबीज़ की vaccination ज़रूर लगवानी होती है। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोगों के लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगी। अगर आपको मुझसे कोई भी क्वेश्चन करना हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं और इसके साथ ही आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम की आईडी जो है वो सेम नेम से है, dr.hirasaeed के नाम से। जाएँ, मुझे फॉलो करें और नए नए टॉपिक भी सजेस्ट करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।